नमस्कार मित्रों, आप सभी का Kuch Baate Waate में स्वागत है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो कृपया लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Mohua Moitra ने एक press statement जारी कर कर दर्शन हीरानंदानी पे और उनके, उन्हें लगता है कि जो उनके दुश्मन है उन पे एक पलटवार किया है। और वो पलटवार क्या है, उस पल और उस पलटवार में क्या है, हम वो देखते हैं कि क्या उसमें कुछ दम भी है या ऐसी ही खाली पीली एक फेंक दी है और कुछ। ये बात समझने की ज़रूरत है दोस्तों कि टीएमसी और Mamata Banerjee ने अभी तक इस मामले में कोई किसी भी तरह का कुछ भी नहीं बोला है। यह समझने की बात है क्योंकि टीएमसी और Mamata Banerjee, खासकर Mamata Banerjee, इन इन सारे मामलों में बहुत ही तेज तर्रार नेता हैं, काफ़ी जल्दी उनके स्टेटमेंट्स आ जाते हैं। लेकिन अपने इस टीएमसी सांसद के ऊपर कोई भी नहीं अभी तक स्टेटमेंट आया। ये देखने की बात है कि टीएमसी की नेता क्या कहती है। कुछ लोगों ने कह रहे हैं कि अनवेरीफाइड है कि शायद Mamata Banerjee ने Mohua Moitra से उनका इस्तीफा मांग लिया है, लेकिन इसका अभी तक कोई वेरीफाई नहीं हुआ है और शायद इसी को काउंटर करने के लिए Mohua Moitra ने एक press statement भी जारी किया है। आइए देखते हैं उस press statement में क्या है। उस press statement में सबसे पहले वो कहती है कि दर्शन हीरानंदानी से को अभी तक किसी भी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी ने उनको बुलाया नहीं है, ना ही तो एथिक्स कमेटी ऑफ पार्लियामेंट ने उनको बुलाया है, ना तो सीबीआई ने बुलाया है। तो दर्शन हीरानंदानी को इतनी जल्दी क्या थी कि एक उन्होंने एक एफिडेविट दे दिया है। वो इस पे सीधे इल्ज़ाम लगा रही हैं। तो वो कहना चाह रही हैं कि उनसे ये काम करवाया जा रहा है और इस लेटर में आगे वो सारी की सारी चीज़ें कहती है और वो ये भी कह रही है कि वो इतने बड़े बिजनेसमैन हैं और उन्होंने एक वाइट पेपर पे स्टेटमेंट एक साइन कर दिया है और उस पर किसी भी तरह का कोई भी लेटर हेड और यह सब नहीं है। लेकिन ये भी आज जो Mohua Moitra ने जो स्टेटमेंट जारी किया वो भी एक वाइट पेपर पे ही है। उस वो उस पर भी कोई उनके सांसद और ये सब का कोई भी लेटर हेड नहीं है। एनीवे, तो थोड़ी सी टेक्निकलिटीज़ हैं, लेकिन एक तो आ गया है। उसके बाद वो कह रही हैं कि ये जो स्टेटमेंट दर्शन हीरानंदानी ने दिया है ये पूरी की पूरी पूरी तरह से या, या तो पीएमओ में डिसाइड हुआ है, ड्राफ्ट हुआ है, या फिर bjp के IT cell ने ड्राफ्ट किया है। इस हो सक, पता नहीं क्या है, लेकिन उ, उनका ये आ, कहना है कि ये bjp की साजिश है या फिर प्रधानमंत्री की साजिश है। शायद प्रधानमंत्री के पास इतना ज़्यादा टाइम बचा हुआ है कि बचा है कि वो एक सांसद को फंसाने का काम करेंगे। उसके साथ साथ और भी काफ़ी कह रही हैं, वो कह रही है कि इसमें इतने सारे लोगों का सबका नाम डाल दिया गया, इसमें राहुल गांधी का भी नाम डाल दिया गया है, दर्शन हीरानंदानी ने, सुचेता दलाल का भी डाल दिया गया है। सुचेता दलाल कल से काफ़ी न्यूज़ में है दोस्तों, जब से ये आया हुआ है, और वो भी अपनी साइड से काफ़ी सारी क्लैरिफिकेशंस देती फिर रही है कि मैं तो Mohua Moitra को जानती नहीं हूँ, लेकिन फिर काफ़ी सारे लोग आजकल जो है ट्विटर पे खोद के निकाल देते हैं चीज़ें, और वो भी एक एक जो एक इंटरेक्शन जो था Mohua Moitra और सुचेता दलाल का, वो भी उन लोगों ने खोल के निक, निकाल दिया है, और उससे काफ़ी लोगों को शायद काफ़ी सारी चीज़ें पता भी चल रही हों कि हाँ ये इतनी ज़्यादा इनोसेंट नहीं है। लेकिन उसके आगे चलते हैं, वो काफ़ी सारी वो ये भी बताती हैं कि इसमें एक शार्दुल श्रॉफ का जो नाम आया है, वो कहती है कि शार्दुल श्रॉफ जो है वो Cyril Shroff का भाई है, और Cyril Shroff जो है वो Gautam Adani का दम समधी है, और ये जो बीच में जो एक कमेटी बनाई थी कि सेबी की तरफ से, उसमें वो मेंबर भी रहा है। तो वो अगेन वो काफ़ी सारे क्वेश्चंस खड़े कर रही हैं Gautam Adani के ऊपर, और ये कहीं ना कहीं से ये दिखाने की कोशिश कर रही है कि जो दर्शन हीरानंदानी का जो लेटर है वो एक तरह से आ, आ, क्या कहते हैं Gautam Adani को उसको आ, एक आ, क्या बोलते हैं उसको एक तरह से क्लीन चिट देने का है। वो कह रही है कि जो लेटर ऐसे ड्राफ्ट किया गया है कि उसमें कहीं ना कहीं ऐसा लगे कि लोग Gautam Adani को जानबूझ के फंसाना चाह रहे हैं। तो वो देखिए उसमें तो कुछ खास बन नहीं रहा है। उसके बाद और भी आते थे तो वो कह रही है कि दर्शन हीरानंदानी इतना बड़ा बिजनेसमैन है, उसको एक फर्स्ट टाइम एमपी से डरने की क्या ज़रूरत है कि वो मुझे इतने सारे गिफ्ट, expensive gifts दें, ठीक है, और जो भी मेरे मैं जो भी कहूँ उसको मान ले। वो ये कहती हैं कि ये तो इतना बड़ा बिजनेस ग्रुप है, यू अकेले यूपी में उसके पास तीस हज़ार करोड़ के इन्वेस्टमेंट्स हैं, और इतने बड़े बिजनेसमैन को जिसको पास की पीएमओ का एक्सेस है या फिर अधिकतर चीफ मिनिस्टर्स का एक्सेस है, वो उसको क्यों डरना है मुझसे। तो ये सारी कुछ क्वेश्चंस उठाते हैं कि अगर आप पहली बार आप उसको पढ़ रहे हैं या फिर बिना लॉजिक के लगाएंगे तो लगेगा कि हाँ भाई बात तो सही कह रही है कि इतने बड़े बड़े लोगों से उनकी जान पहचान उठना बैठना है, तो एक एक एमपी से क्यों उतना उसको डरना है। लेकिन ये भी जानने की बात है दोस्तों कि एक ऐसा एमपी जो कि उनके हर एक क्वेश्चंस को देखिए, बिजनेस में काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है, अपने ओपोनेंट को कैसे नीचे दिखाना है उसके लिए अगर कोई एक एमपी उसकी बात को माने और उसके जो भी वो कहे उसको जाके वो पार्लियामेंट में उठाए, तो ये काफ़ी मायने रखता है। तो ये लॉजिक कभी ढंग का जमता नहीं है।
उसी तरह से और भी कुछ कुछ है। बेसिकली उस पूरे लेटर में उन्होंने BJP, BJP IT cell, उनके दर्शन हीरानंदानी के जो ग्रुप्स के जो इन्वेस्टमेंट्स है यूपी रूरल स्टेट्स में, या फिर वो उनका कहने का मतलब वो कहना चाह रही हैं कि कहीं ना कहीं से आ, उनको उनके ऊपर प्रेशर डाला जा सकता है। तो उनका बेसिकली यही आ, पूरा का पूरा लॉजिक रहा है इसमें कि दर्शन हीरानंदानी को के ऊपर काफ़ी प्रेशर डाला गया है और उस प्रेशर के तहत वो काम कर रहे हैं। और वो कह रही है कि देखिए इस आ, कह रही है कि उन, ये क्लियरली वो नहीं कह रही कि उन्होंने उससे उनसे गिफ्ट लिया या नहीं लिया, या फिर जो उनका जो दिल्ली का जो पार्लियामेंट से अलॉटेड बंगलो था उसका रेनोवेशन उन्होंने किया या नहीं किया, ये सारी चीज़ों पे एकदम शांत है, वो कुछ नहीं बोल रही हैं। वो ये भी नहीं बोल रही हैं जो मेन जो इल्ज़ाम है कि वो पार्लियामेंट की जो जो उनका official email ID and password है वो उन्होंने शेयर किया है या नहीं किया, इसमें उसका कोई जिक्र नहीं है। अगर ये बेसिकली अगर लेटर देखा जाए तो इसमें जो उनके ऊपर इल्ज़ाम लगाए गए हैं जिससे उनकी संसद सदस्यता जा सकती है, उसके ऊपर उन्होंने किसी भी प्रकार का कोई कमेंट नहीं किया है। ये बात काफ़ी हद तक समझने वाली बात है, क्योंकि इस बात से उनके ऊपर उनके करियर या फिर उनकी सदस्यता का असर पड़ता है। देखिए, आपने किसने दर्शन हीरानंदानी ने किसके इन्फ्लुएंस में काम किया, किसके प्रेशर में ये ये जो एफिडेविट दिया है कोर्ट में उन्होंने, वो तो अलग बात है, लेकिन आपकी जो जिम्मेदारी थी वो तो वो आपने ठीक से निभाई या नहीं निभाई, क्वेश्चन उस पर है। तो देखते हैं, एथिक्स कमेटी में तो ये बात तो गई है और धीरे धीरे काफ़ी सारे लोगों के नाम भी इसमें आ रहे हैं कि क्योंकि ये देखने की बात है कि ये सिर्फ अकेले काम नहीं कर रही थी, इसमें ये राहुल गांधी से मिलकर भी उन्होंने काफ़ी सारी डिसाइड चीज़ें डिसाइड की है कि उनको Gautam Adani को किस तरह से टारगेट करना है। ये सारी चीज़ें काफ़ी मायने रखती हैं और देखना पड़ेगा कि और कितने नाम इसमें से आएंगे। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।